नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज अपन बात करने वाले हैं dermiford cream ke bare में। dermiford cream को लीफोर्ड हेल्थ केयर बनाता है, जिसकी जो प्राइस है वो है निन्यानवे रुपये पर पैक। ये पंद्रह ग्राम के पैक में होते हैं, जिसमें जो कंटेंट डाला गया है वो है कीटोकोनाजोल दो परसेंट, नियोमाइसिन होता है इसमें जीरो पॉइंट एक परसेंट, आयोडोक्लोर हाइड्रोक्सीक्विनोलाइन होता है इसमें एक परसेंट, टोलनाफ्टेट होता है इसमें एक परसेंट और क्लोबेटासोल होता है इसमें जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट। इसका यूज आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये आपको लगभग सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। dermiford cream एक एंटी फंगल दवा है जो स्किन में मतलब कई तरह के इन्फेक्शन इलाज में यूज की जाती है। ये क्रीम आपकी स्किन पर इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोककर इन्फेक्शन को फैलने से रोकती है। अगर आपकी स्किन पर रेडनेस आ गई है, सूजन आ गई है, खुजली चल रही है, आपको एक्जिमा की समस्या है, डर्मेटाइटिस है, सोराइसिस, एथलीट फुट, जोकीज की समस्या है, या फिर आपको दांत खाज खुजली की समस्या हो गई, जैसे कई बार हमें नाभि में इन्फेक्शन हो जाता है, सर के बालों में या फिर दाढ़ी में इन्फेक्शन हो गए हैं, अंडर आर्म्स पे, प्राइवेट पार्ट पे या उसके आसपास इन्फेक्शन हो गए हैं, काले काले निशान पड़ गए हैं, पपड़ीदार परत बन के आपकी स्किन की एक लेयर उतरने लग गई है, छोटे छोटे दाने निकल आए हैं, फुंसियाँ हो गई हैं और उनमें बहुत तेज खुजली चलती हैं और खुजाने पर उनमें से लिक्विड जैसा पदार्थ निकलता है, या बहुत ही पुराना कोई इन्फेक्शन है जिसे खुजाने की वजह से उस जगह पर घाव हो गए हैं, तो इसी सभी समस्याओं में इसका यूज सबसे ज़्यादा असरदार है। और कई लोग इस क्रीम को फेस को गोरा करने के लिए भी यूज में लेते हैं। हालांकि ये आपकी जो स्किन है उसको गोरा जरूर कर देती है, पर इस क्रीम में स्टेरॉइड दवा है और अगर आप इसको लंबे समय तक यूज करते हो तो ये आपकी स्किन को पतला कर सकते हैं या फिर बाद में आपको कहीं सीरियस जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट कर सकती है। और भी आपको पैर के अंगूठे और उंगलियों के बीच में इन्फेक्शन हो गया है, नाखूनों में इन्फेक्शन हो गया है, कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस की समस्या आपको, आपको फिश स्किन डिसीज हो गई है, या फिर आपको वेजाइनल इन्फेक्शन हो गया है, जैसे कि कई महिलाओं को ज़्यादा पसीना मतलब ज़्यादा बैठक या किसी, किसी दूसरे भी कारण से उनको वेजाइनल इन्फेक्शन हो जाता है, चाहे वो इन्फेक्शन ल्यूकेरिया यानी सफ़ेद पानी की वजह से हो, तो उस वजह से उनको क्या होता है कि वेजाइनल पार्ट पे फुंसे हो जाते हैं, सूजन या खुजली चलने लग जाते हैं। तब भी ऐसे में कई बार डॉक्टर्स इसे यूज में लेने की सलाह आपको दे सकते हैं। इसमें जो कीटोकोनाजोल, क्लियोक्विनोल और टोलनाफ्टेट है वो एंटीफंगल हैं और नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है और क्लोबेटासोल एक स्टेरॉइड है। बात करते हैं इसके सावधानियों के बारे में, तो अगर आपको कोई भी सीवियर स्किन डिसऑर्डर है, आपको इसमें मौजूद मतलब इतने सारे जो कंटेंट है इसमें से किसी से आपको एलर्जी है, या फिर आप प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तो इसे सभी कंडीशंस में इसका यूज करने से पहले आपकी जो भी स्थिति है वो डॉक्टर्स को जरूर बताएं। जानते हैं इसके यूज करने के तरीके के बारे में, यानी कि इसे यूज कैसे करना है। तो जो भी आपका इन्फेक्टेड एरिया है उसको अच्छे से पानी से साफ कर ले, सुखा ले और फिर इसे हल्के हाथों से आपको सुबह शाम इसे लगाना है। ध्यान रखें इसे मुंह में, नाक में और आंख में जाने मतलब जाने से बचें। इसे लगाने के बाद आप अच्छे से साबुन से अपने हाथ जरूर धोएं।
अब जानते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसलिए इसके कोई मेजर साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, पर अगर आपको कभी कभार जैसे नजर आते हैं तो उसमें हो सकता है कि जहां आपने इसको लगाया है तो एप्लीकेटेड एरिया पर आपको जलन हो सकती है या हल्का सा इरिटेशन आपको फील हो सकता है। ये साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लेते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर आपको इनके अलावा कोई भी अदर कंडीशन क्रिएट होती है तब ऐसे में आप इसका यूज बंद करके तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.